दोस्तों, बीपीएसएम से अभी जो भी कार्यपालक सहायक ज्वाइनिंग की प्रतीक्षा कर रहे हैं, 2018 में जो वैकेंसी निकाले थे 8000 के करीब पैनल तैयार किए गए थे और उसमें से आधे स्टूडेंट मतलब 4200 स्टूडेंट अभी भी ज्वाइनिंग की प्रतीक्षा कर रहे हैं। तो आप लोग का ज्वाइनिंग बेल्ट्रॉन अब खुद करवाएंगे, आप बेल्ट्रॉन के पैनल में आ जाएंगे। तो किस तरह से आएंगे पैनल में आगे आप लोग समझ लीजिए। एक न्यू लेटर जारी कर दी गई है और आप लोग को हम पिछले भी वीडियो में जानकारी दिए होंगे कि बेल्ट्रॉन के पैनल में आने के लिए बेल्ट्रॉन बोल दी गई थी कि आप लोगों को खुद के खर्च पे जो है एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसके बाद जो छात्र उत्तीर्ण होते हैं तो पैनल में आ जाएंगे, उसके बाद ज्वाइनिंग करवाएंगे। ये लेटर 20 जनवरी 2023 को जारी किया गया है बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी। और विषय में यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है मुख्यमंत्री ई कॉम्प्लेक्स डैशबोर्ड कोषांग से प्राप्त आवेदन के संबंध में मुख्यमंत्री के पास आवेदन दिए होंगे, उसके बाद ये लेटर जारी किया गया है। बेल्ट्रॉन को ये लेटर लिखा गया साफ तौर पे। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है उपयुक्त विषय प्रशासनिक पत्र के संबंध में कहना है कि बेल्ट्रॉन के द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर की सूचीकरण प्रक्रिया संपन्न हो जाने के फलस्वरूप निष्प्रभावी हो गए जिला स्तर पर निर्मित कार्यपालक सहायक के पैनल जिनकी वैधता की अवधि बची हुई थी। यहाँ पे साफ तौर पर बता दी गई है कि बेल्ट्रॉन के डाटा एंट्री ऑपरेटर की सूचीकरण प्रक्रिया संपन्न हो जाने के फलस्वरूप मतलब 2019 के जो भी अभी डाटा एंट्री ऑपरेटर है सभी का ज्वाइनिंग हो जाने के बाद फलस्वरूप निष्प्रभावी हो गए जिला स्तर पर निर्मित कार्यपालक सहायक के पैनल जिनकी वैधता अवधि बची हुई थी में प्रतीक्षारत कर रहे वैसे कार्यपालक सहायक को बेल्ट्रॉन के पैनल में शामिल किए जाने के संबंध में यहाँ पे साफ तौर पे कह रहा है कि बेल्ट्रॉन के पैनल जब खत्म हो जाएंगे 2019 वाले, तो उसके बाद जो 42 स्टूडेंट कार्यपालक सहायक बच गए हैं तो बेल्ट्रॉन के पैनल में शामिल किए जाने के संबंध में, मतलब पैनल खत्म होने के बाद फिर से जो है कार्यपालक सहायक को पैनल में ले जाने के संबंध में यहाँ पे बता दी गई है। और यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है दिनांक 5/2/2021 को मुख्य सचिव सह अध्यक्ष शासी परिषद की अध्यक्षता में आयोजित बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी बिहार पटना की शासी परिषद की 19वीं बैठक में कार्यवाही बिंदु 8 पर निर्णय लिया गया। बेल्ट्रॉन द्वारा इस संबंध में आवश्यक कार्यवाही की जा रही है। शासी परिषद की 19वीं बैठक की कार्यवाही संकलन पर आवश्यक कार्रवाई हेतु उपलब्ध कराई जा रही है। यहाँ पे साफ तौर पर यह नहीं मेंशन किया गया है कि बेल्ट्रॉन जो है पुनः आप लोग को ले लेंगे। यहाँ पे सिर्फ बताया जा रहा है कि पैनल खत्म होने के बाद बेल्ट्रॉन को जो है अपना पैनल में लेना चाहिए, ये यहाँ पे साफ तौर पर मेंशन किया गया। तो आगे आप लोग समझ लीजिए इसमें आप लोग को ज्वाइनिंग में इतना विलम्ब क्यों हो रहा है। मैंने आप लोग को इस लेटर के माध्यम से पिछले वीडियो में जानकारी दिए होंगे। जो भी छात्र अभी कार्यपालक सहायक ज्वाइनिंग की इंतजार कर रहे हैं तो आप लोग का जो डिमांड मान गए थे बेल्ट्रॉन, तो बेल्ट्रॉन का साफ तौर पर कहना था कि जो भी कार्यपालक सहायक अभी ज्वाइनिंग करेंगे हमारे बेल्ट्रॉन से, तो सभी छात्र को खुद के खर्चे पर रजिस्ट्रेशन एवं CBT typing देकर पैनल में आ जाइए। जो भी छात्र उत्तीर्ण होते हैं तो बेल्ट्रॉन आप लोग को ज्वाइनिंग करवाएंगे। इतना तक बेल्ट्रॉन इस लेटर के माध्यम से साफ तौर पे बता दी गई थी, लेकिन इसमें बहुत सारे छात्र जो था इसे मंजूर नहीं था, तो फिर से बैठक में गए, फिर बिहार सरकार को आवेदन दिए, ये सब हमको नहीं चाहिए, हम पहले ही पास आउट स्टूडेंट है, हमको ज्वाइनिंग चाहिए। तो इसके लेकर जो है बेल्ट्रॉन तब से कोई भी लेटर जारी नहीं किया था। तो जो भी छात्र ये आवेदन दिए होंगे मुख्यमंत्री के पास, तो मुख्यमंत्री के द्वारा ये लेटर जो है उसके कोषांग से जो है ये लेटर जारी किया गया बेल्ट्रॉन को। तो बेल्ट्रॉन का भी ये लेटर भेजा गया, ठीक है। अभी बेल्ट्रॉन की तरफ से कोई लेटर जारी नहीं किया गया कि आप लोग को पैनल में ले लेंगे, ठीक है। तो ये फाइनल डिसीजन है, आप लोग का लेटर बेल्ट्रॉन के पास में अब चल गया होगा। उसके बाद बेल्ट्रॉन खुद अब डिसाइड करेंगे कि आप लोग को ज्वाइनिंग किस तरह से करवाएंगे, क्योंकि बेल्ट्रॉन एक बार आप लोग को डिसाइड करके दे चुकी है कि आप लोग जो है खुद के खर्चे हमारे बेल्ट्रॉन में रजिस्ट्रेशन CBT exam देकर जो है पैनल में आइए, उसके बाद आप लोग को ज्वाइनिंग करवाएंगे। तो इसमें बहुत सारे छात्र को मंजूर नहीं थे, छात्रों से कहना था कि हम पहले ही उत्तीर्ण हैं, हम लोग को सिर्फ डायरेक्ट अब ज्वाइनिंग चाहिए। तो फाइनल निर्णय आप लोग को फरवरी फर्स्ट वीक तक में आ जाएंगे, क्योंकि पैनल जो अब 2019 वाले ख़त्म हो चुका है। तो उसके बाद बेल्ट्रॉन निर्णय लेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे या इन सब छात्रों को ज्वाइनिंग करवाएंगे। अगर न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो सभी छात्र को इसमें भाग लेना पड़ेगा। अगर BPSM वाले को ज्वाइनिंग करवाते हैं तो इन सबको ज्वाइनिंग की प्रक्रिया भी शुरू कर देंगे और न्यू रजिस्ट्रेशन शुरू कर देंगे। तो ये बेल्ट्रॉन का फाइनल डिसीजन फरवरी सेकेंड वीक में हो जाएंगे। और जो अभी कार्यपालक सहायक है तो बेल्ट्रॉन के पास में ये लेटर चला गया है, आप लोग को ज्वाइनिंग अब किस तरह से करवाएंगे फाइनल डिसीजन हो जाएंगे, क्योंकि एक डिसीजन आप लोग को पहले ही दे चुका है कि आप लोग पैनल में आ जाइए एग्जाम देकर, लेकिन इसमें मनमानी नहीं थे छात्र, तो फिर से ये लेटर जारी किया गया। और यहाँ पे साफ तौर पे बता दी गई है कि पैनल समाप्त होने के बाद जो बच गया कार्यपालक सहायक उसे आप पैनल में ले लीजिए। तो ये साफ तौर पर कहना है बेल्ट्रॉन का डिसीजन आप क्या आते हैं। आप लोग चैनल पे बने रहिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपडेट जैसे ही आती है तो आप लोग को बता दिया जाएगा। अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है कि आप लोग को किस तरह से ज्वाइनिंग होंगे। धन्यवाद।